सो इस फाइनली जो है ना Tata Curvv के स्मार्ट वेरिएंट के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल में। वैसे तो जो है ना इसमें स्टील रिम्स के अलावा कोई बहुत ज़्यादा बड़े डिफरेंस आपको लगेंगे नहीं comparing to pure plus. Pure plus जो है ना मैंने आपको दिखाया था कुछ दिन पहले, एंड वो भी जो इसी सेम वाइट कलर में ही मैंने आपको दिखाया था। और उसमें और इसमें जो है ना बाहर से जब आप देखते हो ना तो क्या क्या डिफरेंसेस मिलते हैं, अंदर से आप देखोगे तो क्या डिफरेंस है, सारी चीज़ें जो है ना इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सो मेक श्योर वीडियो को जो एंड तक जरूर देखना ताकि सारी डिटेल्स आपको मिल जाए। सबसे पहले ये जो है आप वेरिएंट देखो, ये प्योर प्लस वेरिएंट है। अब प्योर प्लस में जो है ना कोई सनरूफ नहीं आती, कोई एलॉय व्हील नहीं आते, इसके अंदर भी स्टील रिम्स आते हैं, 16 इंच के व्हील्स आते हैं, तो यही सेम व्हील्स आपको बेस मॉडल में मिलेंगे। उसके बाद रेयर से यदि आप देखते हो तो भी आपको सेम मिलेगा, लेकिन प्राइस डिफरेंस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आ जाता है। यहाँ पे जो है ना आपको 10 लाख एक शोरूम मिलता है स्मार्ट स्मार्ट वेरिएंट पेट्रोल में। जब इसको डीजल में लोगे तो ये 11.5 चला जाएगा, ठीक है। एंड बात करूँ यदि मैं प्योर प्लस वेरिएंट की, तो वो जो है ना लगभग लगभग 11 लाख के आसपास जो है ना कॉस्ट करता, तो 1 लाख रुपए महंगा है इससे। तो चलिए अभी बता देता हूँ स्मार्ट वेरिएंट में आपको क्या क्या मिलेगा। सबसे पहले लुक्स एंड डिज़ाइन सेम ही मिलने वाले हैं, कोई डिफरेंस नहीं है। आप उसको फ्रंट से देख लो, साइड से देख लो, रियर से देख लो, कहीं से भी देख लो, आपको वो प्योर प्लस जैसा ही दिखेगा। रिमोट कंट्रोल की आपको स्मार्ट वेरिएंट में मिल जाएगी, लॉक अनलॉक एंड हेडलाइट का इसके अंदर भी आपको बटन मिल जाएगा एंड कुछ ऐसा ही रिमोट आपको मिलेगा। उसके बाद आप जब गाड़ी को देखोगे प्योर वेरिएंट में तो उसमें जो है ना आपको स्टील रिम्स मिलेंगे, व्हील कवर भी जो है नहीं मिलेंगे, उसमें आपको सिल्वर वाले नॉर्मल कवर्स लगाने पड़ेंगे, चाहो तो इन्हें भी लगा सकते हो और हो सकता है ये भी आपको ऑप्शन मिल जाए। तो बाहर से प्योर प्लस और स्मार्ट दोनों ही सेम दिखेंगे आपको। उसके बाद एलईडी लाइट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। लाइक ये जो प्योर प्लस वेरिएंट है ना, मैं आपको प्योर प्लस दिखा रहा हूँ, लेकिन सेम वही सारी चीज़ें हैं स्मार्ट में भी, लेकिन डिफरेंसेस क्या क्या है ना वो मैं आपको बता दूंगा। एलईडी डीआरएल्स आपको मिलेगी स्मार्ट वेरिएंट से, एलईडी हेडलाइट मिलेगी, एलईडी इंडिकेटर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, साइड प्रोफाइल बिल्कुल सेम है, फ्रंट ग्रिल बिल्कुल सेम रहने वाली है, फ्रंट में टाटा का लोगो रहने वाला है, 205 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको उसमें भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जब आप साइड में आते हो तो ये 16 इंच के व्हील्स आपको देखने को मिलेंगे एंड व्हील कवर्स जो है ना सेम ही आपको देखने को मिल सकते हैं। बाकी कोई कह रहा है कि वो सिल्वर वाले मिलेंगे, बट नहीं, कंपनी जो है ना यही सेम टायर दे रही है, तो व्हील्स कैप, व्हील कैप भी जो है आपको सेम यही दे सकती है। सो आप लोग जो है ना देख सकते हो कुछ ऐसा जो है डिज़ाइन आपको व्हील कैप्स का मिलेगा स्मार्ट वेरिएंट में भी। उसके बाद आपको साइड से कुछ ऐसी गाड़ी लगेगी। ओ आर वी एम में इंडिकेटर आपको बेस मॉडल से मिलेगा, लेकिन ओ आर वी एम उसके अंदर पियानो ब्लैक में नहीं मिलेगा, ना ही साइड बीडिंग आपको पियानो ब्लैक में मिलेगी, वो भी जो है आपको नॉर्मल लाइक जो है मैट फिनिश में आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद फ्लश डोर हैंडल आपको बेस मॉडल से मिलेंगे, फ्लश डोर हैंडल्स में लाइट भी आपको बेस मॉडल से मिलेगी, कोई डिस्क ब्रेक जो है नहीं है बेस मॉडल में भी, प्योर प्लस में भी, क्रिएटिव में भी, वो सिर्फ अकम्प्लिस्ड में ही आपको देखने को मिलेगा।
तो वो एक फीचर का एक सबसे बड़ा डिफरेंस है। उसके बाद यहाँ पे रियर में आपको कनेक्टेड टेल लैंप नहीं मिलते हैं, नॉर्मल टेल लैंप मिलते हैं, बट एलईडी में मिलते हैं, कहीं पे भी हेलोजन नहीं है बेस मॉडल में भी। उसके बाद यहाँ पे आपको रिवर्स कैमरा नहीं मिलने वाला स्मार्ट में, क्योंकि स्मार्ट में जो है इंफोटेनमेंट सिस्टम है ही नहीं। उसके बाद में पीछे से लुक सेम टू सेम रहने वाला है, पीछे से जो कोई भी चेंजेस नहीं है, सेम ही दिखेगी, सिर्फ कैमरे को हटा दो तो। उसके बाद में बूट स्पेस वगैरह और ये सारी चीज़ें आपको बता दूं, उससे पहले आप छत देख लो, बिल्कुल सेम ऐसी ही रूफ आपको स्मार्ट वेरिएंट में मिलेगी, उसमें भी कोई डिफरेंस यहाँ पे नहीं है। एंड लास्ट में आपको बताऊंगा मैं आपको कि कितना डिफरेंस On Road Price में आने वाला है। उसके बाद यहाँ पे अभी खोल लेते हैं इसके बूट को। तो बूट जैसे ही मैं खोलता हूँ ना, तो कोई पार्सल ट्रे आपको स्मार्ट वेरिएंट में भी नहीं मिलेगी और वो आपको प्योर प्लस में भी नहीं मिलती। तो यहाँ पे आप लोग देख लो, सेम 100% सीट फोल्ड होगी, 60-40 वाला सिस्टम नहीं है स्मार्ट वेरिएंट में भी, वो भी सेम ही मिलेगा। स्टेपनी साइज़ वगैरह भी आपको सेम मिलेगा, 15 इंच की सेम ऐसी ही जो है स्टेपनी आपको बेस वेरिएंट से देखने को मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें ना अभी तक तो सब सेम ही है। अभी तक जो हमने डिफरेंस देखा ना प्योर प्लस और स्मार्ट में, वो यही है। एक तो जो है भाई आपको लाइक जो अपना स्मार्ट वेरिएंट है उसके अंदर व्हील कैप का डिज़ाइन डिफरेंट देखने को मिल सकता है, बट लोग क्यों ही लगवाएंगे उसको, लोग इसी को लगवाएंगे। तो मेनली जो है अभी तक सिर्फ आपको कोई खास डिफरेंस नहीं मिलेंगे। अब जब आप पीछे बैठते हो ना तो आपको बेस वेरिएंट में जो इंटीरियर है ना, हो सकता है वो आपको सिंगल टोन में मिले, ब्लैक कलर में मिले, बाकी इसमें जो है डुअल टोन इंटीरियर मिल जाता है। एंड उसके बाद सीट्स वगैरह जो है सेम ही आपको मिलेगी बेस वेरिएंट से, स्मार्ट वेरिएंट से ही। एंड ओवरऑल जो कंफर्ट वगैरह है गाड़ी में वो अच्छा खासा है बेस वेरिएंट से ही, तो उसमें कोई भी इशू आपको नहीं आएगा। पीछे एसी वेंट आपको बेस मॉडल में नहीं मिलने वाले, ये स्मार्ट वेरिएंट में नहीं मिलेंगे, सिर्फ प्योर वेरिएंट में ही मिलते हैं और उससे ऊपर वाले में मिलते हैं। तो स्मार्ट वेरिएंट में आपको पीछे एसी वेंट नहीं मिलेंगे और कोई सनरूफ वगैरह तो भैया है ही नहीं। उसके बाद ये एलईडी लाइट्स आपको मे बी मिल जाए बेस मॉडल से, बाकी इनका भी मैं कंफर्म नहीं बोल सकता। बाकी जो है सनरूफ हटने के बाद ये जो <laughs> हेडरूम मिला है ना, इसका तो भाई अलग ही सुख है, क्योंकि सनरूफ वाली जो कर्व है ना उसमें हेडरूम इतना ज़्यादा नहीं है। उसके बाद चारों पावर विंडो आपको स्मार्ट वेरिएंट में भी मिल जाएगी। स्मार्ट वेरिएंट में सेम इंटीरियर में भी ना मिले, आपको ब्लैक कलर में कंप्लीट मिले, बट हाँ आपको लाइक सीट हाइट एडजस्टमेंट भी नहीं मिलेगी स्मार्ट वेरिएंट में, ठीक है। ये सब डिफरेंसेस मैं आपको बता रहा हूँ, जिसके 1 लाख रुपए एक्स्ट्रा ले रही है टाटा, वो सारी चीज़ें। उसके बाद आपको इंटीरियर जो फ्रंट डैशबोर्ड आप देखते हो ना, तो फ्रंट डैशबोर्ड पे क्या डिफरेंस मिलते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। स्मार्ट वेरिएंट के अंदर जो है ना आप लोगों को वैसे तो डैशबोर्ड सेम ही मिलेगा, बट यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलेगा। उसके बाद ये जो लाइक नोब मिल रही है ड्राइव मोड्स की, ये आपको मिल जाएगी, ये स्पेस आपको मिल जाएगा, हैंड ब्रेक आपको मिल जाएगा, आर्म रेस्ट भी आपको जो है लाइक देखने को मिल जाएगा बेस वेरिएंट से ही। तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी जो है टाटा करने वाला है। उसके बाद एलईडी लाइट आपको मिलेगी बेस वेरिएंट से ही, कैबिन लाइट जो है वो, उसमें भी कोई डिफरेंस यहाँ पे नहीं मिलेगा, सेम आईआरवीएम रहने वाला है। एंड ये जो स्क्रीन है ना, ये आप मिस करोगे, लेकिन टाटा के पास बहुत सारे ऑप्शन है। मैंने इंस्टाग्राम पे रील पे दिखाया था, आप लोग जाके देखना।
आपको जो है ना ढेर सारे ऑप्शन टाटा खुद ही दे देगा बड़ी बड़ी स्क्रीन्स के, वो सब। इलेक्ट्रॉनिक I R V M आपको लाइक जो है इलेक्ट्रॉनिक ओ आर वी एम आपको नहीं मिलेंगे, I R V M तो जो है नॉर्मल ही है। उसके बाद स्टेयरिंग में जो है कोई भी क्रूज़ कंट्रोल आपको जो है देखने को नहीं मिलेगा, जो कि आपको प्योर प्लस में मिलता है। तो स्मार्ट वेरिएंट में कोई क्रूज़ कंट्रोल नहीं है, सेम स्क्रीन आपको मिल जाएगी, इसमें सारी बेसिक डिटेल्स जो मिलनी चाहिए वो सारी आपको मिल जाएगी। तो सेम स्क्रीन है तो चीज़ें भी सारी सेम ही मिलेगी स्मार्ट वेरिएंट में भी। तो मोटे मोटे जो डिफरेंस है ना वो मैं आपको बता दूं, इस गाड़ी में जो है ना आपको बाहर जो थे वो मैंने बताई दिए, अंदर जो है इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलेगा, क्रूज़ कंट्रोल यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। बाकी तो जो है देखो सारी ही चीज़ें हैं, हाइट एडजस्टमेंट वगैरह को उनको हटा दो, हाइट एडजस्टमेंट यहाँ पे नहीं है। इंटीरियर का जो है कलर डिफरेंट हो सकता है, प्योर ब्लैक में भी हो जाए। एंड बाकी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपको सेम मिल जाएगी है, लाइक जो है वाइपर कंट्रोल्स वगैरह इधर इस साइड में, रियर में कोई वाइपर वगैरह नहीं आता किसी भी वेरिएंट में कार में। उसके बाद में यहाँ पे आप लोगों को नॉर्मल ही हेडलैम्प्स मिलेंगे, कोई ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स वगैरह नहीं मिलेंगे। हाँ, एलईडी लाइट्स आपको सभी वेरिएंट्स में मिल जाएगी। उसके बाद में सिक्स एयरबैग आपको बेस वेरिएंट से मिल जाएगा। अब जो है ना आप लोग जानो कि एक लाख रुपए में आपको क्या क्या एक्स्ट्रा मिल रहा है प्योर प्लस में। प्योर प्लस में जो है सबसे पहले तो गाइस आपको ओ आर वी एम्स मिल रहे हैं। ओ आर वी एम्स के अंदर जो है पियानो फिनिश मिल रही है। उसके बाद में साइड जो पूरी क्लाइडिंग है ये आपको पियानो ब्लैक में मिल रही है। उसके बाद गाड़ी के अंदर जाने पे आपको एक इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिल रही है, चार स्पीकर मिल रहे हैं, क्रूज कंट्रोल आपको मिल रहा है, हाइट एडजस्टमेंट फीचर आपको मिल रहा है। उसके बाद इंटीरियर डुअल टोन मिल रहा है। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर आ, कोई बहुत ज़्यादा जो है मैं डिफरेंस नहीं बोलूँगा, हाँ रियर में एसी भी आपको मिल जाता है। तो इन सब चीज़ों के जो है ना टाटा आपसे एक लाख रुपए चार्ज कर रहा है स्मार्ट से प्योर प्लस पे जब आप जाते हो तब। तो आप लोग स्मार्ट वेरिएंट तब ही लेना जब आपका या तो लाइक बजट इशू हो थोड़ा बहुत, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हो। यदि बजट इशू नहीं है तो भाई मैं नहीं बोलूँगा कि आप इसकी तरफ जाओ, क्योंकि ये बिल्कुल ही खाली वेरिएंट है। आप लोग जाना अपने प्योर प्लस या फिर प्योर प्लस एस वेरिएंट की तरफ, वहाँ जो है बहुत सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगी। तो On Road Price के बारे में आपको बता देता हूँ अभी।
तो हम आए हुए हैं विंडसर की ड्राइव में, that's why आप मेरे को होटल में देख रहे हो। सो, इसकी जो On Road Price जाएगी ना वो जाएगी लगभग लगभग आपकी 10 लाख रुपए एक शोरूम है ना, तो मान के चलो ग्यारह लाख चौवन हज़ार के आसपास जो इसकी On Road Price जाएगी बेस वेरिएंट की पेट्रोल में, और लगभग तेरह लाख रुपए इसकी डीजल में जाएगी। सो माइलेज ज़्यादा चाहिए ना तो मैं बोलूँगा आप डीजल की तरफ जाना। और हम लोगों ने जो है ना इन दोनों ही इंजन्स को चला लिया है। नया जो इंजन है ना वो बड़ा ही ज़बरदस्त है, बड़ा ही रिफाइन है, सो आप उसकी तरफ भी जा सकते हो। हाँ, और ज़्यादा उस इंजन के बारे में जानना है तो ड्राइव रिव्यू का वेट करना, वो आने वाला है कल। चलिए जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.